बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिट नंबर फोर के दूसरी वीडियो के जो दूसरी पार्ट है स्किन एबनॉर्मेलिटीज़, इसको हम डिस्कस करने की कोशिश कर रही है। Skin abnormality skin abnormality detected on inspection of the abdominal abdominal wall need to be correlated with the clinical history. तो स्किन एबनॉर्मेलिटी में हम clinic clinical with the clinical history clinical history के बारे में हम पता चलाएंगे। Bruising should be correlated with the history of the trauma. Bruising के बारे में हम ये देखेंगे कि ये ब्रूइज कलर की डिसकलरेशन, ब्लूइशनेस जो आई है ये किस वजह से आई है। इसके लिए दो साइन है, एक है कोलिन साइन और दूसरा है ग्रे टर्नर साइन। ये bluish bluish discoloration of the umbilicus and flanks. ये जो कोलिन साइन है, कोलिन साइन में क्या है, ये अम्बिलिकल एरिया में ब्लूइश ब्लूइशनेस आती है, इसको पेनिक्यूलाइटिस कहते हैं। पेनिक्यूलाइटिस क्या है? Inflammation of the fat beneath the outer layer of skin. Skin के आउटर लेयर के नीचे जो फैट होता है वो क्या हो जाता है, उसकी इन्फ्लेमेशन हो जाती है। और ग्रे टर्नर साइन में क्या है कि discoloration in the left flank, हमारे लेफ्ट साइड पे जो फ्लैंक एरिया है नीचे, तो उसमें डिस्कलरेशन हो जाता है, जिसका जिसकी वजह ये होती है कि पेनक्रेटाइटिस का एक इन्फ्लेमेशन है। Are related to the intra abdominal and retroperitoneal bleeding. ये इंट्रा एब्डोमिनल हेमोरेज की वजह से है। And it is believed in the blood detects along the fascial planes to reach these area. और इस ब्लड एरिया की वहाँ पर हेमोरेज हो जाती है, जिसकी वजह से ऊजिंग हो जाती है और वो जगह ब्लूइश नज़र आ जाती है। Thus one would want to question the patient uh, diligently for causes of such bleeding. आपने उनसे पूछना होगा कि ये ब्लीडिंग क्यों आई है। सीवियर पेनक्रेटाइटिस जो कि पेनक्रेटाइटिस की वजह से है, ट्रॉमा की वजह से है, रप्चर एक्टोपिक प्रेगनेंसी या प्रेगनेंसी की वजह से तो नहीं है। स्ट्राई क्या है जिसमें एब्डोमिनल के ऊपर, हमारे एब्डोमेन के ऊपर इस तरह के लाइंस नज़र आ जाते हैं, जिसका नाम है striae. Striae are the abdominal wall are uh, as a result of rupture of the reticular dermis. Reticular dermis जो है ना, ये उसकी रप्चरिंग हो जाती है। रेटिकुलर डर्मस क्या है, ये डर्मस का एक पार्ट है जिसमें बिल्कुल उसके डेंस कनेक्टिव टिश्यू पड़े हुए होते हैं, that occur with stretching, और जो कि स्ट्रेचिंग की वजह से वो नज़र आ जाती है। This is seen clinically in the pregnancy. ये प्रेगनेंसी में, क्योंकि प्रेगनेंसी में वेट बढ़ जाती है और एब्डोमेन के ऊपर प्रेशर आ जाती है ओबेसिटी की वजह से, एसाइटीज़ की वजह से।
एब्डोमिनल कार्सिनोमेटोसिस और अगर एब्डोमेन में कोई कार्सिनोमा है, कैंसर है, एंड कुशिंग सिंड्रोम और कुशिंग सिंड्रोम वो कंडीशन है टू मच कार्टिसोल कि हमारे जिस्म में बहुत ज़्यादा कार्टिसोल खारिज होती है कुशिंग सिंड्रोम में। ये स्ट्रेस उसका स्ट्रेस हार्मोन भी कहा जाता है कार्टिसोल की और ये बीपी रेगुलेशन में भी मदद देती है और ब्लड ग्लूकोज की रेगुलेशन में भी। तो ये इस वजह से भी हो सकती है। सर्जिकल स्कार कभी कभार ऑपरेशन हो जाती है तो वो स्कार वो दबा रह जाता है जिस्म के ऊपर। Surgical scar should be examined carefully आपने उसको बिल्कुल ध्यान से देखना होगा both as to their position उसकी पोजीशन को भी एंड their characteristic और उसकी खदोखाल खसूसियात को के बारे में। Often patient are unsure of what kind of surgery they have had, but the position of the incision may give the examiner clue. Examiner को क्लू कहाँ से मिल जाती है? नुक्ता इंसिजन की वजह से। Even though a transverse right lower quadrant incision suggests appendectomy, जिसकी अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ हो तो कहाँ से पता चलेगा कि ट्रांसवर्स राइट लोअर क्वाड्रेंट पे हमारे जिस्म के राइट साइड पे और नीचे साइड पे वहाँ पर एक ट्रांसवर्स बिल्कुल ट्रांसवर्स की तरह एक लाइन होगा, छोटा सा धब्बा होगा, उसका नाम है कि ये अपेंडेक्टोमी हुई है। However, uh, it is no way prove it. It in no way proves it, and one of the must be uh, circumspect in making any such assumption. The scar tell the examiner about the surgery. या उसी तभी से एग्जामिनर को पता चलेगा कि कौन सी सर्जरी हुई है। All scar are initially raised and red. जितने भी ज़ख्म होते हैं ये सबसे पहले ये रेड नज़र आ जाती है और उभरे हुए होते हैं। दे ग्रेजुअली फेड वो ख़त्म हो जाते हैं आहिस्ता आहिस्ता टू पिंक पिंक कलर की and by the six month six महीने की उम्र में आर जनरली फ्लैट बिल्कुल सीधी हो जाती है एंड स्किन कलर are और वो उस जगह पर ग्रे कलर का या स्किन कलर का वो क्या हो जाता है, धब्बा रह जाता है। Wounds that heal cleanly by first intention are thin and regular. जो बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, हील हो जाती है तो वो बिल्कुल थिन हो जाती है और रेगुलर हो जाते हैं। Whereas those that are infected and heal by secondary intention are wider और जो जब इन्फेक्शन हो जाती है या कोई दूसरी ऑपरेशन हो जाती है तो वो बिल्कुल वाइडर नज़र आ जाता है, वो धब्बा और इरेगुलर हो जाती है। किलाइड्स क्या है, जो कोलाजन टिश्यू की एकमुलेशन हो जाती है type three collagen type three वो टिश्यू फिर उभरी हुई नज़र आ जाती है। किलाइड्स आर वाइड, ये वाइड होते हैं, इरेगुलर स्कार, इरेगुलर गैर बाकायदगी से वो ज़ख़म होते हैं, धब्बे होते हैं विद अबंडेंट हाइपरट्रोफिक टिश्यू, बिल्कुल कोलेजन की अबंडेंट टिश्यू वो वहाँ से बन जाती है outside the field of normal scarring और नॉर्मल जो उनका धब्बा हो जाता है वो थोड़ा सा उनसे उभरा हुआ नज़र आ जाता है ये वाला।
Keloid formation tends to reoccur in certain individual ये अक्सर लोगों में पाया जाता है and is particularly and common in black और ये अक्सर ये काल काले लोगों में अक्सर हो जाता है। एनलार्ज when और कभी कभार हमारी वेंस जो है ना ये उभरी हुई नज़र आ जाती है, उभरी हुई सूज गई होती है। Enlarged vein are seen in three clinical situation. Emaciation जब बहुत ज़्यादा कमज़ोरी हो जाती है, फैट्स ख़त्म हो जाते हैं, बिल्कुल हमारे रगे नज़र आ जाते हैं, उसका नाम है इमासिएशन। पोर्टल हाइपरटेंशन जब पोर्टल सिस्टम में वो वेंस जो लीवर को ट्रांसपोर्ट कर जाती है, ब्लड को ट्रांसपोर्ट करती है, उसका नाम है पोर्टल। तो portal hypertension and inferior vena cava या अगर इंफीरियर वेना केवा की वो क्या हो जाती है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है। In emaciation there is a loss of subcutaneous fat, subcutaneous fat ख़त्म हो जाती है, so that the normally invisible जो कि नॉर्मली हमें नज़र नहीं आती वेंस बिकम प्रोमिनेंट, वो वेंस जो नॉर्मली हमें नज़र ना आता हो वो भी नज़र आ जाती है। These veins become more prominent in the presence of portal hypertension. जो पोर्टल हाइपरटेंशन हो वो वेंस सूज जाती है और उसकी वजह से वो उभरी हुई नज़र आ जाती है। In portal hypertension, the umbilical veins become an outflow tract of the portal system and form collaterals with the veins of the abdominal vein और abdominal में veins नज़र आ जाती है। This is responsible for the caput medusa. Caput medusa, caput medusa वो condition the cluster of swollen veins in abdomen, जब हमारे एब्डोमेन में उभरी हुई रगों का एक क्लस्टर जमघट नज़र आ जाता है तो इसका नाम है caput medusa. That is a diagnostic जो कि एक तशख़ीस है आप पोर्टल हाइपरटेंशन कि ये पोर्टल हाइपरटेंशन के लिए एक तशख़ीस है। The direction of blood flow in these veins in portal hypertension is normal. Normally जो है ना वो बिल्कुल क्या है, upward in those above the umbilicus, umbilical area से ऊपर जो वेंस होते हैं वो उसमें ब्लड का जो फ्लो है वो आप ऊपर की तरफ होते हैं, and down in those below और नीचे की जो वेंस है उसमें वो ब्लड का फ्लो नीचे की तरफ अम्बिलिकल एरिया से नीचे की तरफ उन उन रगों में नीचे की तरफ ब्लड फ्लो होती है और उनसे ऊपर ऊपर की तरफ हो जाती है ब्लड का ब्लड की एक flow. As the blood is flowing from the higher pressure portal system to the lower pressure systemic system. ठीक है। Finally, the veins of the abdominal wall may be dilated due to obstruction of the inferior vena cava. अगर inferior vena cava में obstruction हो तो फिर क्या हो जाएगा, inferior vena cava वो वेन्स होते हैं जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को वो right side of the auricle को लेकर आ जाती है, वापस लेके आती है, तो वो वहाँ पर अगर ऑब्स्ट्रक्शन हो जाती है तो उसकी वजह से वेन्स डायलेट हो जाती है।
This occur because the abdominal wall become a collateral क्योंकि एब्डोमिनल वॉल में एक और सी वेन्स नज़र आ जाते हैं bypass around the obstruction of the cava cava पे अगर उस वेन्स में ऑब्स्ट्रक्शन आई है तो उसकी साइड वाइज या दूसरी तरफ से वो वेन्स क्या हो जाती है नज़र आ जाती है। इन this situation उसी हालत में the direction of the blood will be reversed blood flow का जो डायरेक्शन है वो रिवर्स हो जाते हैं बिलो the umbilicus umbilical के नीचे। As the blood flow from the femoral vein to the superior vena cava. Obstruction of the inferior vena cava occur as a result of the hepatic malignancy. अगर लीवर में कोई कैंसर है तो इसकी वजह से भी ऑब्स्ट्रक्शन हो सकती है as an extension of hepatic vein obstruction Budd-Chiari syndrome तो बड-चियारी सिंड्रोम क्या है? क्लॉट्स इन हेपेटिक वेन हमारी हेपेटिक वेन में लीवर के पास जो वेन्स जाती है उसमें क्लॉट्स आ जाती है। उसी कंडीशन का नाम है Budd-Chiari syndrome is a result of the thrombophlebitis अगर या थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस हो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस क्या है? Clots in the vein of legs हमारे टांगों की पीछे जो वेन्स गई होते हैं उसमें क्लाट आ जाती है। तो थ्रोम्बोफ्लेबाइटिस ये सुपरफिशियल हो या डीवीटी हो सकती है डीप वेन थ्रोम्बोसिस भी हो सकती है। और as a result of trauma और सर्जिकल इंटरवेंशन या ट्रामा हुई है या कोई सर्जरी हुई है तो उसकी वजह से वो उभरे हुए नज़र आ जाती है। अभी मास के बारे में कि एब्डोमेन में या किसी और जगह में मास है या नहीं है। मास क्या वो चीज़ होता है? ये एक हार्ड सी चीज़ होती है। Mass noted on inspection of the abdomen may be related to organs in that area. The mass in the right upper quadrant may represent hepatomegaly. अगर आपके राइट साइड में क्या मास है, सख्त चीज़ है तो इसका नाम है हेपेटोमेगली हुई है। ये इसका एक इंडिकेशन है कि हमारा लीवर एनलार्ज हुआ है फ्रॉम हेपेटाइटिस यरकान की वजह से या हेपेटिक ट्यूमर या कोई ट्यूमर है डिस्टेंडेड गाल ब्लेडर या गाल ब्लेडर की डिस्टेंशन हुई है, सूज गई है from cholecystitis inflammation inflammation of the gallbladder is called cholecystitis और पेनक्रियाटिक कैंसर या कोई पेनक्रियाज में मसला है और carcinoma in the head of pancreas या पेनक्रियाज में अगर कोई किसी जगह पर क्या है कैंसर है तो इसकी वजह से राइट अपर क्वाड्रेंट वो इसमें आपको सख्त चीज़ नज़र आएगा। या an epigastric mass is likely to be from acute gastric distension. अगर गैस्ट्रिक मैदे में कोई डिस्टेंशन है, पेनक्रियाटिक स्यूडोसिस्ट या पेनक्रियाटम में एक सूडो एक सिस्ट बनी हुई है, पेनक्रियाटिक कैंसर या पेनक्रियाटिक कैंसर है या एन्यूरिज्म है, ब्लड फ्लो ऊजिंग हो रही है या एक्स्ट्रा पल्स हो रही है of the abdominal aorta abdominal aorta which will be pulsatile जो कि वो पल्स की तरह वो फिर आपको महसूस होगा या नज़र आएगा। Masses in the left subcostal region अगर लेफ्ट साइड पे नीचे की तरफ कोस्टल नीचे की तरफ कोस्टल सबकोस्टल रीजन में are generally due to the splenomegaly वहाँ पर आपको नज़र आएगा कि यहाँ पर स्प्लीन की इनलार्जमेंट हुई है। Although carcinoma of the splenic flexure of the colon is also possible या कोलोन की एक कार्सिनोमा भी हो सकती है। Masses in the lumbar region अगर लंबर रीजन में सख्त चीज़ है जनरली the renal origin या इसका मतलब है कि ये किडनी का मसला हो सकता है। रीनल सिस्ट है पॉलीसिस्टिक किडनी पॉलीसिस्टिक किडनी वो है कि हमारी किडनी में क्या हो जाएगा सिस्ट नज़र आएंगी, इस तरह सेक्स नज़र आएंगे आपको, छोटी छोटी सेक्स पुकड़ने की तरह। ये जो कि जेनेटिक जीन की म्यूटेशन की वजह से हो सकती है, जेनेटिक कॉज है उसकी। एंड रीनल मेलिग्नेंसी या अगर हमारे गुर्दों में क्या है कैंसर है, अल्लाह ना करे, may all be visible in asthenic patient या बिल्कुल कमज़ोर मरीज़ों में ये आपको महसूस हो सकता है। अस्थेनिक का मतलब ये है कि कमज़ोर patient. Masses in the lower quadrant may result from inflammatory अगर लोअर साइड में मास है इसका मतलब है कि कोई ज़ख़म है या नियोप्लास्टिक डिसऑर्डर, कोई कैंसर डिसऑर्डर है ऑफ the intestine intestine में। In the right lower quadrant अगर राइट लोअर क्वाड्रेंट में मसला है, ठीक है जी, तो इसका नाम है अपेंडिसियल एब्सिस की अपेंडिक्स के आसपास एब्सिस है, कोई ज़ख़म, कोई जरा कोई एक्स्ट्रा मास या कोई एक्स्ट्रा फ्लूइड्स बनी हुई है। एंड सीकल कार्सिनोमा या सीकम में कोई कैंसर है are most likely while in the left lower quadrant अगर लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट में है डाइवर्टिकुलर एब्सिस और carcinoma of the sigmoid colon या सिग्माइड कोलोन की कार्सिनोमा हो सकती है। Hypogastric masses are the result of pelvic pathology अगर हाइपोगैस्ट्रिक है बिल्कुल अम्बिलिकल के नीचे, अम्बिलिकल के ऊपर एपिगैस्ट्रिक है, फिर अम्बिलिकल के नीचे जो है ना हाइपोगैस्ट्रिक मास है, वहाँ पे <coughs> पेल्विक पैथोलॉजी, इसका नाम है पेल्विक सिस्टम में कोई पैथोलॉजी है। एक्यूट यूरिनरी रिटेंशन या अगर छोटी पेशाब का मसला है, is the most common cause of such masses in male, या अक्सर मेल में हो सकती है। इन फीमेल फीमेल में यूटेराइन यूटेरस का मसला है या ओवेरियन नियोप्लाज्म या ओवरी सिस्टम में कोई कैंसर हो सकती है, may cause visible midline abdominal mass. Visible intestinal peristalsis अगर इंटेस्टाइन में आपको पेरिस्टालिसिस नज़र आ गया, is visible is a result of intestinal obstruction, इसका मतलब है कि इंटेस्टाइन में ऑब्स्ट्रक्शन हुई है। This can be seen in the stomach of the newborn ये हमारे छोटे बच्चों की जो मैदा होता है इसमें आपको देख सकते हैं with hypertrophic pyloric stenosis अगर उसमें पाइलोरिक स्टेनोसिस हो पाइलोरिक स्टेनोसिस का मतलब है पाइलोरस मैदे के नीचे वाला हिस्सा जो कि पाइलोरिक एंड है, वहाँ पर अगर स्टेनोसिस है नेरोइंग है, वो ब्लॉक है तो आपको नज़र आएगा कि हमारे स्टमक में जो ना बिल्कुल आपको नज़र आएंगी कि लेयर्स जा रही हुई हैं। And in the small intestine of the patient with small bowel obstruction और अगर स्मॉल इंटेस्टाइन में कोई हरकत हो रही है, इसका मतलब है वहाँ पर ऑब्स्ट्रक्शन है फ्रॉम वेरियस एटियोलॉजी जिसकी मुख्तलिफ काज हो सकती है। फिर है अस्कल्टेशन कि हम किस तरह एब्डोमेन या इंटेस्टाइन या लीवर के ऊपर लंग्स के ऊपर हम किस तरह साउंड को सुन सकते हैं। Auscultation the patient is position comfortably बिल्कुल उसको सीधा लेटाओ इन the supine सीधा position to as describe an inspection जो कि इंस्पेक्शन में आपको आपको बयान किया गया है। The steth is used to listen over the several areas stethoscope के ऊपर उसके ऊपर आपने फेरना है। अब the abdomen abdomen के ऊपर फेरना है पर सेवरल मिनट्स बहुत मिनट के लिए for the presence of bowel sound जो कि आपको बाउल साउंड को आप सुन सके। The diaphragm of the steth should be applied to the abdominal wall abdominal wall के ऊपर डायफ्राम रखो with a firm but gentle pressure एक मजबूत रखो लेकिन थोड़ा सा प्रेशर कम रखो। It is often helpful to warm the diaphragm बिल्कुल वो जो स्टेथ का वो उभरा हुआ हिस्सा होता है, बड़ा वाला हिस्सा होता है, आपने इसको अपने हाथों में गर्म करना होगा particularly in the thick patient ticklish patient. When the bowel sound are not present, अगर बाउल साउंड नहीं है, one should listen for a full three minutes before determining that bowel sound are in fact absent. तीन मिनट के लिए आपने ये क्या करना है, ये तसल्ली करवानी होगी अपने और मरीज़ की भी कि बिल्कुल ये एब्सेंट है। Auscultation of the abdominal bruits is the next phase of abdominal examination. फिर इसके ऊपर आपने एब्डोमेन में अगर कोई एक्स्ट्रा साउंड्स है, ब्रूइट्स है, तो आपने उसको सुनना होगा। Bruits are swishing sound, swishing sounds है heard over the major artery, जो कि मेजर आर्टरीज के ऊपर जो बड़े बड़े आर्टरी है उसके ऊपर आपको नज़र आएगा या सुन सकेंगे। ड्यूरिंग सिस्टोली, जब सिस्टोल हो, हार्ट कंट्रैक्ट कर रहा हो, और less commonly systole and diastole, या आमतौर पर बहुत कम उन मौके में कि सिस्टोली और डायस्टोली दोनों में, ज़्यादातर पर हम सिस्टोली में हम कर सकते हैं, साउंड हम सुन सकते हैं। The area over the aorta, aorta के ऊपर जो एरिया है, बोथ रीनल आर्टरी या अगर रीनल आर्टरी है या इलियक आर्टरीज है, should be examined carefully पर उसको भी आपने सुनना होगा। Rub are infrequently found on the abdominal examination. यह एक्स्ट्रा साउंड्स होती है एब्डोमेन में जो कि इन्फेक्शन की वजह से हो सकती है, कभी कभार आप सुन सकेंगे, but can occur over the liver लेकिन ये लीवर के ऊपर स्प्लीन के ऊपर आने एब्डोमिनल मास एब्डोमिनल के मास के ऊपर आप आसानी से सुन सकते हैं। Bowel sound are the significance to the clinician ये क्लिनिशियन के लिए या एब्डोमिनल पैथोलॉजी को मालूम करने के लिए एक बहुत ज़रूरी है। The absence of bowel sound may be one of the few indicator of intra abdominal infection अगर जब इन्फेक्शन हो पीछे वहाँ पर मसले हो तो आवाज़ आपको सुनाई नहीं देगा। In patient with general abdominal distension following laparotomy अगर यहाँ लेपरोटोमी हुई है कट आई है एब्डोमेन में बाउल साउंड may be the key diagnostic finding to differentiate ileus from early post-operative small bowel obstruction. Obstruction के लिए भी ज़रूरी है bowel sound. Tough radiographic examination of the abdomen may suggest bowel obstruction. या अगर रेडियोग्राफिक आप रेडिएशन के ज़रिए से भी ऑब्स्ट्रक्शन को मालूम कर सकते एक्सरे के ज़रिए से the characteristic high pitch bowel sound are diagnostic for the experienced clinician. या अगर तेज़ साउंड्स आपको सुनाई दे रहा है तो एक एक्सपीरियंस क्लिनिशियन के लिए एक क्लू है। सिमिलरली वास्कुलर ब्रूइट्स अगर वास्कुलर सिस्टम में आपको आवाज़ें आ रही है are helpful to the clinician ये क्लिनिशियन के लिए ज़रूरी है। As an indicator of the underlying pathology जो कि आगे पैथोलॉजी को मालूम करने के लिए ब्रूट्स आपको नॉर्मल से अगर नॉर्मल है तो इसका मतलब है कि यहाँ पर मसला है पैथोलॉजी है। Thus they should be carefully searched in the for in the patient with the hypertension, renal artery stenosis है या chronic abdominal pain है, mesenteric arterial insufficiency है या क्लोडिकेशन ऑक्लूसिव डिजीज है the aorta और इलियक आर्टरी ये आप आसानी से मालूम कर सकते हैं। As the continuous bruits are caused by the arteriovenous fistula अगर यहाँ पर आर्टरी या वेनस या कोई फिस्टुला है तो आपको बिल्कुल उसमें तेज़ आवाज़ आपको सुनाई देगा। They should be search for carefully in patient with the penetrating abdominal trauma. Abdominal rubs are rare जो कि मैंने आपकी अभी आपको बताया कि इन्फेक्शन की वजह से आपको एक्स्ट्रा साउंड्स आएंगे एब्डोमेन में, जो कि नॉर्मली नॉर्मली तो मालूम होते मौजूद होते हैं मांस के ऊपर या लीवर के ऊपर स्प्लीन के ऊपर, बट नॉर्मली जब हो जाती है और एरिया पे अगर आपको आवाज़ ही दे रही है but may be found over the liver on और स्प्लीन लीवर स्प्लीन के ऊपर तो नॉर्मली होती है। रब इम्प्लाइज ये आपको ये जोर देगा that the surface of the organ is irregular कि इसके ऑर्गन का जो सरफेस इरेगुलर है and usually is due to involvement of the tumor की यहाँ पर ट्यूमर है एब्सेस है या इन्फार्क्शन हो रही है। More rarely an inflammatory intra-abdominal mass may have an associated rub caused by the irritation of the adjacent abdominal wall. More rarely, कभी बहुत कम एन इन्फ्लेमेटरी इंट्रा एब्डोमिनल मास ये कोई मास है यहाँ या यहाँ पर इन्फ्लेमेशन हुई है, ज़ख्म में इन्फेक्शन हुई है, उसकी वजह से इन्फ्लेमेशन हुई है, may have an associated rub तो उसी जगह में आपको भी रब एक्स्ट्रा साउंड नज़र आएगा caused by irritation of the adjacent abdominal wall क्योंकि वहाँ पर इन्फेक्शन हुई है, उस इन्फेक्शन की वजह से इरिटेशन काज हुई है दूसरी वॉल में एब्डोमेन की दूसरे हिस्से में, तो उसकी वजह से आपको नॉर्मल साउंड मिलेगा। Thanks for watching.